आणिये थे के वर्सोती खासकरीने सवराष्ट ना लोकोंनी आस्थानो प्रस्णतोर जुनागड रोप पे जारे मने जुनागड ने गीर सोमनाथ नी जनता है आविस्तार नी सेवा करवानी तक आपी थे त्यारे जुनागड रोप पे नुकाम सरू करावू छे ने वेली तके आपने पून करावू छे उन तमने विश्वास साथे कई सकू के त्यारे जुनागड रोप पे नुकाम पूर्जोसमा चालू गुजरात का सवराष्ट्र जहां विराजमान है भगवान सोमनाथ और द्वारका में श्री कृष्ण इनहीं के पास जुनागड में स्थित है गिरनार लाखों श्रद्धालूओं की आस्था कप्रतीक और आध्यात्म का ये क्षेत्र जितना खूबसूरत है उतना ही कखिन है लंबी चढ़ाई और ठकादेने वाले रास्ते दर्शन को बना देते हैं कखिन श्रद्धालूओं की इस कठिनाई को समझते हुए हमारे प्रधान मंत्री और ततकालीन मुख्य मंत्री श्री नरेंद्र भाई मोधी ने गिरनार को रोपवे से जोड़ने का निश्चय किया था जिसे मूर्त रूप मिला मुख्यमंत्री श्री विजय भाई रूपानी के मार्क दर्शन में गुजरात टोरिजम के अथक प्रयासों से ये प्रोजेक्ट है स्टैच्यू अफ यूनिटी तथा मोटेरा स्टेडियम के बाद तीसरा यूनीक प्रोजेक्ट और विश्व का सबसे बड़ा मंदिर रोपवे प्रोजेक्ट जिसकी लंबाई है 2320 मीटर और उंचाई 900 मीटर ख्रमता है 1000 यात्री प्रती घंटे जिसमें कुल 25 कैबिन जिसमें खास फ्लोर ग्लास वाला कैबिन भी है भवनाथ की तलहेटी से अंबाजी की चोटी तक पचपन सो सीड़ियों का अंतर मात्र आठ मिनिट में पूरा करेगा जिसे बनाया गया है PPP मोड द्वारा 130 करोड रुपयों की लागत से साथ ही गुजरात पवित्र यात्राधाम विकास बोड द्वारा मां अंबा के मंदिर तक पहुँचने तक बुनियादी सुविधा त पूरे क्षेत्र के विकास पर ध्यान के अंदित किया गया है इन सभी कशुभारंब करने जा रहे हैं माननिय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई भोदी गिर्नार रुपवे आस्था का नया सेतु